दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पे और आज हम लोग बताने जा रहे हैं किस तरीके से आप अपने व्हाट्सएप के जो स्टेटस है उसको अपने एसडी कार्ड में यानी अपने गैलरी में सेव कर सकते हैं, क्योंकि जो स्टेटस होता है अपने आप ऑटोमेटिकली 24 घंटे के अंदर अंदर डिज़ोल्व हो जाता है, यानी गायब हो जाता है, फिर आप उसको देख नहीं पाते। तो चलिए आज इस वीडियो में हम लोग सीखते हैं किस तरीके से स्टेटस को सेव किया जाए। तो सबसे पहले हम लोग को कोई भी स्टेटस को देखना है। फॉर एग्ज़ाम्पल ये स्टेटस है, इस स्टेटस को हमने कंप्लीट वॉच कर रखा है ऑलरेडी। अब उसके बाद फिर आपको जाना है माई फाइल्स में, और माई फाइल्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे डिवाइस स्टोरेज में जाना है। स्टार्टिंग से आपको दिखलाते हैं, ये है डिवाइस स्टोरेज, और इसमें जाने के बाद आपको व्हाट्सएप के ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे आपको एक ऑप्शन सेटिंग में जाना है और उसके बाद में फिर शो हिडन फाइल्स के ऑप्शन पे क्लिक करके बैक हो जाना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ-कुछ हिडन फोल्डर आपको दिखाई देंगे। फॉर एग्जांपल ये स्टेटस वाला, और इस पर क्लिक करना है। फिर आप देख सकते हैं कि ये वही वीडियो है जो कि यहाँ पे आपको दिख पा रहा है। उसके बाद दोस्तों आप इस स्टेटस को कुछ इस तरीके से मूव का ऑप्शन को क्लिक करके इसको एसडी कार्ड में या फिर डिवाइस स्टोरेज में फिर से यहाँ पे मूव कर सकते हैं, और ये अब आपके गैलरी में शो होगा। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें। Thank you very much.